पिछले कई सालों से जनता मोदी के नाम पर विदानसभा चुनाओं में उमिद्वारों को वोर्ट दीती आ रही है लेकिन इस बार पांच राजों के चुनाओं में ऐसा बिलकुल नहीं हुआ यहाँ बीजेपी की हार हुई ऐसे में क्या यह कहा जा सकता है कि मोदी का मैजिक खत्म हो रहा है देखिए रिपोर्ट गुजरात और करनाटक विदानसभा चुनाओं में अगर बीजेपी की जीत हुई तो मोदी लहर की वज़े से लेकिन हाल ही में हुए पांच राजियों में बीजेपी की हार साबित करती है कि देश में मोदी की लहर कम होती जा रही है आईए आपको इसके पीछे की वज़ों से वाकिप कराते हैं पहली है जीएस्टी जमीनी तौर पर जनता का कहना है कि जीएस्टी के चलते कारोबार उजडगे जीएस्टी ने छोटे व्यापारियों की कमर तोड़ दी ऐसे में राजस्थान से लेकर मधिपर्देश में मोधी सरकार के लिए इसका गुस्सा देखा जा सकता था जिसे जाहिर करने के लोगों ने बीजेपी के विरोध में वोट किया दूसरी वज़ह रही नोट बंदी नोट बंदी को लेकर रिजर्व बैंक के जारी आंकरे बताने के लिए काफी है कि अमोधी सरकार का सबसे गलत और महंगा फैसला था सरकार ने बिना तेयारी केस फैसले को लागू कर दिया नतीजन देश को बड़ा आर्थिक नुकसान हुआ महीने भर तक जनता परिशान हुई सो अलग इससे नाराज जनता ने सरकार के खिलाफ वोटिंग कर सरकार की बोलती बंद कर दी तीसरी वज़ा रही काम कम परचार जादा बीजेपी को लेकर आम जनधारना यह है कि बीजेपी काम कम करती है और परचार जादा फिर चाहे वो खुद पीयम मोदी हो या फिर विधायव इस जन्धारना को सोशल मीडिया ने भी धार देने का काम किया है जिसके चलते या माहौल बन गया कि बीजेपी काम कम और परचार जादा करती है चौती बज़ा रही बीजेपी का गुरूर जन्ता का यह भी कहना है कि मोदी लहर के कारण बीजेपी में एहनकार दिखने लगा था जिसका खाम्यादा जन्ता को भी भुगतना पड़ता था दीरे दीरे जन्ता में आक्रोश पैदा होने लगा जिसे इन विधान सवा चुनाओं के नतीजों के तौर पर देखा जा सकता है पांचवी बज़े रही कॉंग्रेस की मेनद बीजेपी असल मुद्दों से भटक कर कॉंग्रेस पर केंद्रित हो गई थी हर्च से जादा कॉंग्रेस पर आरोप और मुद्दों से भटकाओ बीजेपी की हार की बड़ी वज़े बनी वहीं दूसरी तरफ कॉंग्रेस थी जो जमीन से जुटकर अपनी जीत की जमीन तयार कर रही थी नतीजा पांच राज्यों में से तीन राज्यों में कॉंग्रेस की जीत हुई और बीजेपी की हार पांच राज्यों की चुनावी नतीजों को देखकर कहा जा सकता है कि मोदी का मैजिक धीरे-धीरे कम होता जा रहा है पले ही कॉंग्रेस की जीत का फासला जादा नहों लेकिन बीजेपी के हार के चर्चे कॉंग्रेस की जीत के शोर पर भारी पड़ रहे हैं खबर अपडेट की रिपो